Share market में पैसा कैसे लगाएं और शेयर मार्केट में पैसा लगाने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा। दोस्तों बहुत सारे नए लोग शेयर मार्केट में आना चाहते हैं और अपने पैसे को कई गुना बढ़ाना चाहते हैं, वहां से पैसा कमाना चाहते हैं। आप सभी लोगों को पता ही होगा दोस्तों कि शेयर मार्केट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से आप अपने पैसे को कई गुना बढ़ा सकते हैं दोस्तों। ठीक है, अगर आप सोए रहेंगे दोस्तों फिर भी आपका पैसा बढ़ता जाएगा। शेयर मार्केट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है। तो बहुत सारे जो नए लोग होते हैं दोस्तों उनको ये नहीं पता होता है कि हमें स्टार्टिंग में करना क्या पड़ेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि शेयर मार्केट में अगर आप पैसा लगाना चाहते हैं तो आपके पास डीमैट एंड trading account होना बहुत ही जरूरी है। डीमैट एंड trading account अगर आपने ओपन नहीं करवाया है दोस्तों तो आप किसी भी कंपनी के शेयर्स को बाय एंड सेल नहीं कर सकते हैं। इसके लिए डीमैट एंड trading account आपके पास होना चाहिए। आज के इस वीडियो में दोस्तों डिटेल्स दिखाने वाला हूं कि डीमैट एंड trading account आखिर होता क्या है और इसे कैसे ओपन करा सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट आप अपने डीमैट एंड trading account को ओपन करा सकते हैं दोस्तों, जिसका कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में शो करने वाला हूं। इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा ताकि ऐसे वीडियोज आपको हमेशा मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अगर आप शेयर मार्केट के बारे में बेसिक्स जानकारी लेना चाहते हैं दोस्तों कि आखिर शेयर मार्केट कैसे काम करता है, शेयर मार्केट में अगर आप आना चाहते हैं तो आपको किन किन बातों पे ध्यान देना होगा, कितना पैसा लगता है दोस्तों, कितना प्रॉफिट आपको हो सकता है, क्या एक लाख रुपए करोड़ों रुपए में बदल सकता है, इसके बारे में मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो आप लोगों को दिया है दोस्तों। अगर आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आई बटन पे दे दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी मैं प्रोवाइड करा देता हूं, वहां से आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको बेसिक समझ में आ जाएगा शेयर मार्केट के बारे में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि ये जो डीमैट एंड trading account बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने के लिए, पैसा कमाने के लिए, यहाँ पे पैसा लगाने के लिए। दोस्तों ये होता क्या है, जैसे दोस्तों आपके पास कुछ पैसा होता है उसे आप बैंक में रखने जाते हैं, तो बैंक में रखने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, सेविंग अकाउंट होना चाहिए। अगर आपके पास बैंक का खाता नहीं है दोस्तों तो आप अपने पैसे को बैंक में नहीं रख पाएंगे, उसके लिए आपको खाता खुलवाना पड़ेगा। सेम दोस्तों अगर आप किसी कंपनी के शेयर्स को बाय एंड सेल करना चाहते हैं तो डीमैट एंड trading account आपको खुलवाना पड़ता है। ठीक है, डीमैट अकाउंट यानी यही होता है दोस्तों कि डीमैट अकाउंट में क्या होता है कि जो भी कंपनी का शेयर्स, मान लेते हैं रिलायंस का शेयर आप ले रहे हैं दोस्तों, ठीक है, तो रिलायंस का शेयर आपने ले लिया, मान लेते हैं आपने दस हजार का शेयर्स ले लिया और जो भी शेयर्स आपको मिला, कंपनी का जो भी हिस्सेदारी आपको मिला दोस्तों, ठीक है, अगर आप शेयर्स क्या होता है नहीं जानते हैं दोस्तों तो ये वाला वीडियो देख लीजिएगा, इसमें डिटेल से बताया मैंने। शेयर्स अगर आप किसी कंपनी का ले लेते हैं दोस्तों, मान लेते हैं दस हजार का रिलायंस का आप, आपने शेयर लिया, उसको कहां रखेंगे आप? इसके लिए दोस्तों काम आता है आपका डीमैट अकाउंट, यानी कि किसी कंपनी का जो शेयर होता है उसको लेने के बाद उसे होल्ड करते हैं ना, रखते हैं ना, उसके लिए आपके पास डीमैट अकाउंट होना चाहिए। और जो हम लोग बाय एंड सेल करते हैं, जो ट्रांजैक्शन करते हैं, जो लेन देन करते हैं कि आज मैंने इतना शेयर बेच दिया, कल मैंने इतना शेयर ले लिया, इस टाइप का जो ट्रांजैक्शन होता है, जो लेन देन होता है जो दोस्तों, उसके लिए आपके पास trading account होना चाहिए। दोनों अकाउंट एक साथ ओपन हो जाता है दोस्तों और फ्री ऑफ कॉस्ट में ओपन हो जाता है दोस्तों, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज देना नहीं पड़ता है। तो चलिए मैं अभी आप सभी लोगों को upstox के माध्यम से डीमैट एंड trading account कैसे ओपन करा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, उसका कंप्लीट प्रोसेस शो कर देता हूं। upstox में एक डीमैट अकाउंट ओपन कराने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप सभी लोगों को डिस्क्रिप्शन चेक करना है, वहां पे मैंने फ्री वाला लिंक दे दिया है, वहां पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो इस टाइप के इंटरफेस आ जाएंगे, आपका प्ले स्टोर खुल जाएगा जहां पे upstox को आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। सिंपली इंस्टॉल करके इसे ओपन पे क्लिक करके इसे आपको ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां पे आपको यहाँ पे investment made easier for everyone, यानी कि बहुत ही आसान कर दिया कि अपस्टॉक्स के द्वारा। बहुत ही जाना माना प्लेटफॉर्म है अपस्टॉक्स। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्रिएट ए न्यू अकाउंट और लॉगिन का ऑप्शन दिया जाता है। लॉगिन हम बाद में करेंगे जब अकाउंट बन जाएगा तब। अभी हम अकाउंट बना लेते हैं। क्रिएट ए न्यू अकाउंट पे हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं हम अपस्टॉक्स के वेबसाइट में रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे अपस्टॉक्स का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुका है। Mutual funds, stocks, IPOs, FNO, बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन में आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो अपना नंबर आपको यहाँ पे सबसे पहले देना पड़ेगा। आपका 10 अंक का जो नंबर होता है वो यहाँ पे देने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन पे एक ओटीपी भेजा जाएगा 6 डिजिट का, वो आपको यहाँ पे ओटीपी डालना है और ओटीपी आते ही दोस्तों ओटीपी यहाँ पे डाल देना है और नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, यही कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी लोगों को एक 6 डिजिट का पिन यहाँ पे आपको एंटर कर देना है, यानी कि जब आपका लॉगिन करने का समय आएगा, जब आपका अकाउंट रेडी हो जाएगा तो इसी पिन का यूज करके आप बहुत ही आसानी से इसमें आप लॉगिन कर सकते हैं। तो सिंपली आपको 6 अंक का कोई भी पिन आपको सेलेक्ट कर लेना है, फिर उसे आपको कंफर्म योर पिन का सेक्शन में फिर से वही पिन आपको एंटर करना है दोबारा कंफर्म करने के लिए, ठीक है। तो वही 6 अंक का आपको यहाँ पे पिन कोई भी 1 2 3 4 5 6 इस टाइप का कोई भी पिन सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। वेरीफाई ईमेल एड्रेस आपको पूछा जाएगा तो आप यहाँ पे गूगल से भी कर सकते हैं या फिर कोई अदर ईमेल अगर देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। सिंपली यहाँ पे मैं कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक करता हूँ और ईमेल यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। गेट ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। एक ओटीपी आपके ईमेल पे भेजा जाएगा दोस्तों, जो कि आपको वेरीफाई करना होगा, ठीक है। अगर आप एडिट करना चाहते हैं ईमेल तो यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं और यहाँ पे आपको सिंपली गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। एक ओटीपी आपकी ईमेल पे भेजा गया होगा दोस्तों, देख सकते हैं ओटीपी आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। अगर आप इनबॉक्स में चेक करेंगे, अगर नहीं है तो स्पैम फोल्डर में जाके चेक कीजिएगा जीमेल के, वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपके पास डॉक्यूमेंट, आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए दोस्तों, तभी आप अकाउंट रेडी कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पे बता दिया गया है। तो सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पैन कार्ड डिटेल्स देना है, पैन कार्ड का नंबर दीजिए और जो पैन कार्ड में आपका डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो पैन कार्ड का नंबर और यहाँ डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करके आपको नेक्स्ट करना है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं आपका पैन कार्ड से आपका नाम ले लिया जाएगा। नाम लेने के बाद यहाँ पे आपको कुछ और भी डिटेल्स पूछे जाएंगे, आपका पर्सनल डिटेल, आपका क्या जेंडर है, आप मैरिटल स्टेटस है, आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, सिंगल हैं, आपका एनुअल इनकम कितना है, तो जो भी आपका है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। ट्रेडिंग एक्सपीरियंस क्या है, आप नए बिगनर हैं या फिर 1-2 साल हो चुका है, तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कुछ कुछ ऑप्शन जो है वो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर ली हैं। और सेलेक्ट करने के बाद जब आप और नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे भी आपको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आपके लिए यहाँ पे रखे जाएंगे, वो भी एक्सेप्ट करना होगा। Your father name as per your PAN card, आपका फादर नेम क्या है वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। ऑक्यूपेशन आप क्या है, आपका क्या करते हैं वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। देख सकते हैं professional, business, housewife, retired, agriculture क्या है, स्टूडेंट है क्या है, वो आपको यहाँ पे देना होगा।
आपको कोई भी यहाँ पे नहीं करना है दोस्तों, और अपने हिसाब से यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद डिजिटल सिग्नेचर इज रिक्वायर्ड, उसके बाद आपको डिजिटल साइन यहाँ पे करना है। जो भी आपका साइन है ना वो आपके मोबाइल में ऐसे खुल जाएगा, वहाँ पे आपको एक बोर्ड में आपको साइन कर देना है और नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। साइन बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं डिजी लॉकर से कनेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करेंगे दोस्तों और प्रोसीड पे हमें क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करते दोस्तों आपका डिजी लॉकर ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको आधार नंबर देना है, आपको अपना आधार नंबर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक ओटीपी आपके फोन पे भेजा जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पे डाल के आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको अलाउ बटन मिलेगा, उसे अलाउ कर देना है। इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं आपको अपना पैन कार्ड अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। तो टैप टू अपलोड पे क्लिक करेंगे दोस्तों, पंद्रह एमबी से कम होना चाहिए। यहाँ पे अपना कैमरा ओपन करेंगे और पैन कार्ड का फोटो इस टाइप से ले लेना है और यहाँ पे आपको अपलोड पे क्लिक कर देना है और बहुत ही आसानी से आपका पैन कार्ड अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एक सेल्फी लेने के लिए कहा जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। सेल्फी कुछ इस टाइप का आपको ले लेना है दोस्तों, देख सकते हैं सेल्फी मैंने ले लिया है। सेल्फी लेने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं सेल्फी मेरा रिटेक हो आ, सेल्फी मेरा अपलोड हो चुका है। सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको जो काम करना है दोस्तों वो आपका बैंक डिटेल प्रोवाइड करना है, तभी ना आप यहाँ पे ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। आपको बैंक डिटेल यहाँ पे भरने होंगे। बैंक डिटेल यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, बैंक डिटेल में आपका आपका नाम, IFSC code, bank account number और आपका री इंटर बैंक अकाउंट नंबर, यानी कि अकाउंट नंबर दो बार देना है और ये बैंक डिटेल यहाँ पे सेव हो जाएगा और सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आप सभी लोगों को बता दिया जाएगा कि limited time account opening offer है, यानी कि ये जो है वो लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर चल रहा है, साइन अप फॉर फ्री, ठीक है। बहुत ही आसानी से आप फ्री ऑफ कॉस्ट में साइन अप कर सकते हैं। तो यहाँ पे साइन अप फॉर फ्री पे क्लिक कर देंगे दोस्तों और हम लोग यहाँ पे साइन अप फॉर फ्री पे यहाँ पे जो लिखा है वहाँ पे हम क्लिक करेंगे और सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपका आपका ऑफर जो है वो ऑन द वे है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आपको बोला जा रहा है कि would you also like to activate your future and option currency and commodity segment as well. तो यहाँ पे आपको no I will do it later पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। No I will do it later पे क्लिक करेंगे तो आपको कोई भी इनकम प्रूफ वगैरह देखने यहाँ पे नहीं मांगा जाएगा। अगर आप यहाँ पे यस एक्टिवेट दिस सेगमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको इनकम प्रूफ भी देना पड़ेगा, इसलिए बेटर रहेगा कि आप यहाँ पे no I will do it later पे आपको क्लिक करके आगे बढ़ जाना, यानी कि कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद नॉमिनी ऐड करने के लिए आपको बताया जा रहा है दोस्तों, तो सिंपली आपको यहाँ पे बाद में भी कर सकते हैं, I will do it later पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं आपको e sign with Aadhaar OTP पे क्लिक करना है, यानी कि अब आपको आधार वेरीफाइड मोबाइल नंबर का जरूरत पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे ई साइन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, ठीक है। ई साइन पे क्लिक करते हैं दोस्तों देख सकते हैं इस टाइप का कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, सबमिट करेंगे दोस्तों, तो आप सभी लोगों को एक नया पेज में रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा एनएसडीएल का, ठीक है, ई साइन का। यहाँ पे आप सभी लोगों को चेक बॉक्स पे टिक लगा देना है और आधार नंबर देखिए सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है।
आधार वेरीफाइड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ चुका है दोस्तों, ओटीपी यहाँ पे एंटर कर देना है और वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो है आधार का ओटीपी वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। और देख सकते हैं यहाँ पे आप सभी लोगों को बताया जा रहा है कि click here to download your sign document. उसके बाद यहाँ पे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, अदरवाइज आपका एप्लीकेशन स्टेटस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। It will take three days, यहाँ पे लिखा गया है कि तीन दिन लगेगा इसको वेरीफाई करने में और अकाउंट ओपन करने में, लेकिन तीन दिन लगता नहीं है दोस्तों। सुबह अगर आप इस अकाउंट को ओपन करते हैं दोस्तों तो शाम तक अकाउंट ओपन हो जाता है। उसके बाद देख सकते हैं एप्लीकेशन सबमिटेड में यहाँ पे डन लग गया, यानी कि एप्लीकेशन आपने सबमिट कर दिया है। फिर स्क्रूटनी होगा, यानी कि जांच होगा उसका डिटेल्स का, फिर अकाउंट एक्टिवेट किया जाएगा और लॉगिन डिटेल्स जो है आपके ईमेल पे यूजर आईडी और पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा। फिर आप upstox ओपन करेंगे तो डायरेक्टली लॉगिन पे क्लिक करना है, वहां पे आपको बोला जाएगा कि आप अपना ईमेल आईडी दीजिए, यूजर आईडी दीजिए और पासवर्ड दीजिए, जो कि आपको ईमेल में मिलेगा, उसके थ्रू आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। उसके आगे मैं आपको बाद में वीडियो में बताऊंगा कि आपको क्या करना है। तो यहां से आपने अप्लाई कर दिया दोस्तों, दो तीन दिन में, मैक्सिमम दो तीन दिन लगेगा और आपको ईमेल के माध्यम से ये पता चल जाएगा कि आपका यूजर आईडी और पासवर्ड क्या रखा गया। फिर आप बहुत ही आसानी से upstox में लॉगिन करके अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं।
और दोस्तों आपको कैसे किसी कंपनी के शेयर्स को बाय करना पड़ता है, कैसे सेल करना पड़ता है, मैंने इस वीडियो में बताया। ये वीडियो मेरा रिकमेंडेशन है दोस्तों। अगर आप शेयर मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं, किसी की भी कंपनी के शेयर को बाय एंड सेल करना चाहते हैं, तो दोस्तों ये वीडियो जरूर देख लीजिएगा। आप सभी लोगों का बहुत सारा डाउट और बहुत सारा नॉलेज इस वीडियो से आपको मिलने वाला है। दोस्तों किसी भी कंपनी का शेयर्स आप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को देख के आप अपने पैसे को उस कंपनी में लगा सकते हैं और अपने पैसे को कई गुना बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने दे दिया है और आई बटन पे भी दे दिया है। आज के इस वीडियो में इतना दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.